मेरे पती ने मैंनू तलाख दे दिता सी, क्योंकि मैं कदे मा नहीं बन सकती सी, ते उस तो बाद तुझा व्यावी कर लिया सी, एक साल बाद उस दे कारपुत्तर दा जानम होया, ते उसने मैंनू अपने बेटे दे पहले जानम देंते बुलाया, ताकि उस सब कुछ वेह के मै मैंनू बुरा लगे, उस दा इरादा मैंनू पहला तों ही पता सी, एसले पार्टी ते जानदे समय मेरे कोल एकल फाफा सी, ओ मैं अपने नाल लै गई, जदो मैं पार्टी ते पहुंची ता उसने मैंनू देख्या, ते मेरे कोल आके कहन लगा, देख, ते नू तलाक मेरा फैसला बेलकोल सही सी, आज मैं एक बच्चे दा बाप बन गया हाँ, उस दी गल साण के मैंनू हसा आया, ते मैं उसनू ओहल फाफा, उस दे हाथ वेच दिन्दे होई कहन लगी, एसनू त्या अननल वेखो, जिमें ही उसनी ओल फाफा देख्या, ता उस दे ता होशी जिमें उस उपर असमान डेग गया होवे, अज मेरी नंद दे बेटे दे जनम देंदे कारवेच पूजा रखवाई गई सी, ते मैं पूजा दे लेई आय होई समान नू हाथ लगा देता सी, बस फिर किसी मेरी सासने हो देख लेया, ते लाग गई जोर जोर नल चीकन, कि त असमान नू हाथ लाया ता लाया कि में, ते नू एन्नी छोटी जे गल भी समझ वेच नहीं होँदी, कि वंदना दे बेटे दे जनम देंदी पूजा दा समान है, ते तेरे वरगी बांज औरत ने असनू हाथ लगाया, जांके ते ऐस तरा था नहीं, कि तेरे कुलों आपनी नन्द दा सोख नहीं देख्या जा रहा, इस अन्दे ही मेरी अख़्ा मिचों हंजू वेहन लगे, फिर भी मैं आपनिया पावनामानों दुबाँदे होए किहा, मा जी, एस तो अग्गे ता, मेरे तो कुछ किहा भी नहीं गया, इन्ने वेच मेरी नन्द वंदना, जो मेरी नन्द काटते सहेली जादा सी, मेनू ताना मारदे होए कहन लगी, कि पाबी, तो हाड़े तो ता एहो जी, उमीद नहीं सी, शायद मेरा मा बनना, तो हाड़े कुछों देख्या नहीं जा रहा, एन्ना अपमान सहन करन्दे बाद, मैं उदास चेरे नाल अपने पती वल दे कि वंदना नो तू अपनी पे अंदी तरह मान दी है ना, तू फिर उस नाल अजिहा किमे कार सकती है, वस दा अजिहा कहना सौन के ता, मैं ता अंदरों पूरी तरह टोट गई, क्योंकि कुई भी औरत सास्ते नांदनू ता सेहन कार सकती है, पर जेकर उस दा पती, जसनो उ अपना सब कोज मन्या हुए, ते जस दे नाल सत जन्मा तक रहन दी सौन खादी हुए, जेकर उओ अजिहा कहे, ता फिर उओ औरत की कर सकती है, मैं रूंदे रूंदे जाके रसोई वेच कम करन लग गई, बांज होन दे कार्ण मैं पूजा वेच किसे भी चेजनू हाथ नह नहीं लगा सकती सी, पर एक नू होन दे नाते, कर दे सारे कमा दी जम्मेवारी मेरे ते ही सी, मैं सोचन लगी कि जेकर मैं मा नहीं बन सकती, ता एस वेच मेरा की दोश है, की मां बनना खोद एक औरत दे हाथ वेच हुन दा है, मेरी सास एक स्कूल टीचर सी, मेरी नंद ने वकालत किती हुई है, ते मेरे बती एक इंजीनियर हन, मैंनो हरानी एस गल्दी हुन दी है, की एनने पड़े लिखे लोकां दे विचार, एनने बैक वर्ड हन, की सर्फ पूजा दे समान नू हाथ लगा देना अप्शगन हो गया, मैंनो आज भी याद है, की कैस तरह मैं ते मिरे पती गौरव पहली वार आफिस विच मिले सी, मैंनो आफिस जोईन किते थोड़े ही दन होई सी, एक दन में आफिस दि प्रेजन्टेशन दे रही सी, ते बहुस दे नाल, उथे बठे सारे लोक काने, मेरी प्रेजन्टेशन दि बहुत तरीफ किती। गौरव नेवी तरीफ किती सी, ओ मेरी प्रेजन्टेशन तों काफी प्रभावित होया सी एक ही ओफिस वेच एकठे काम कारदे कारदे, असी दुनों कदूं एक दूजे दे प्यार वेच पैगई, सानू पता ही न लगा कारवाल्यानू जदो दस्या, ता उन्ना नेवी एस रेष्टे लई हाँ कैदिती, ते साड़ा व्या हो गया मेरी सास, सौरा, नंद, पहुत चंगे सबादे सान एना चंगा पती मेनू मिलेया है, एस लिए मैं खोदनू कैस्मत वाली सामज़ दी सी कारवने मिन्नू पहला ही कैदिता सी, कि व्यादे दो तेन साल तक मिन्नू बच्चा नहीं चाईदा पहला जंदगी इंजोई करांगे, फिर बच्चे दी जुम्मेवारी शायद एस लिए कारवाले दो तेन साल तक बच्चे नू लेके कोज नहीं बोले पर व्यादो पांच साल हुंदे, सारे कारदे ताने मारन लगे कारदे मेंबर, ते रेष्टेदार, मेरी पेट पिछे मिन्नू बांज गैन लगे मेरे बच्चा नहीं हो रहा सी, ऐसले गौरवने मिन्नू पहला कोज नहीं क्या पर होण ओवी मेरी नाल ठीक तांग नाल गाल नहीं करदा, ओ सर्फ मेरी नाल कम मतलब दी ही गाल करदा सी एस तरह लगदा ही नहीं सी कि असी दोनों पती-पतनी हां, एक कारवेच रेंदे हां मैं अपना दोख दस्सां तक यसनों दस्सां, कौन मेन्नू सामझेगा आज साथे व्यानों आठ साल हो गई, मैं सोचन लगी सी कि आज गौरव अपनी चौप तोड़के मैंनू विश जरूर करेगा एसलिए मैं असदा मन पिसांद नाश्ता उसनों देता, पर उसने चौप चाप नाश्ता किता, ते एक शाब्द कहे भिना ही, दफ्तर लई चला गया गौरव दे दफ्तर जानतो बाद मैं दफ्तर विच फोन करके ए दस्या कि मेरी तबियर ठीक नहीं है, ते एक एक चुट्टी ले लई मैं सोच्या कि गौरव नू एक चंगा जहा सर्प्राइज देमा, गौरव ने मिन्नू एक वार भी नहीं पुच्या कि तू छुट्टी क्यों लई मैं राद देखाने वेच पालक मडीर कोफते ते होर भी बहुत कुछ बनाया, बेडरूम नू सुन्दर फुल्ला ते मों बतिया नाल सजाया अस दी पसांत दी लाल रंग दी साड़ी भी पालाई, मैंनू अज पूरा यकीन सी कि गौरव अपने चुपी तोड़के मेरे नाल गालत जरूर करेगा ते मैं असनों बच्चा गोदलें ली मनाल मांगी, पर जदों हो करे आया तो असने एक वार भी मेरे वल नी देखिया मैंनू लगा कि शायद बेडरूम मेंच जाके विश कर देवे पर सब कुछ उल्टा ही हो गया, विश करना था दूर उसने मेरे बल वेख्या तक नहीं, मेरे तो रहा नहीं गया मैं किहा कि आज साड़े व्यादी बरे गंड है, तुसी एवी पॉल लगे ए सण दे ही ओ कहन लगा, ओ नहीं नहीं, ए देन ता मैं पुलना वी चामा, ता वी पॉल नहीं साकता क्योंकि आज दे देन ही एक बाँज और्थ मेरे पल्ले पै गई सी अजेहे शब्द सण के मेरी या अख़्ा सामने ता हनेरा ही छा गया मैं अपने हंजुआन रोक दे होई कहन लगी कि असी बच्चा गोध नहीं लए सकते तेनु मैं किन्नी वार कहा है, एस गलते किन्नी वार बैस हो चुकी है मैं दूझे दा बच्चा, दूझे दा खून नहीं ले सकता मैंनू मेरा खौद दा बच्चा चाहिदा जो तु मैंनू ऐस जानमवेच नहीं दे सकती ते हाँ, आज अपने व्यादी वरेगंड है ता मैं तेरे लिए एक वक्रा ही तोफा लेके आया हाँ मैं सोचन लगी कि जो इंसान वार वार ना दिल राटलाई बेठा है ओ मेरे लिए की गिफ्ट लगिया हुएगा गौरव ने मैंनू एक लफाफा दिता मैं वी बहुत उत्सुकता नाल उसनू खोलन लगी अंदर तलाख दे पेपर सान ओना कागजा नू देखके मैंनू विश्वास नहीं हो रहा सी कि जो इनसान मेरी इनी तरीफ करदा सी जसने हर तरांदे समय विच मेरा साथ दिता अज जो हो एक बच्चे लई मैंनू तलाख दे देवेगा अजेहा लग रहा सी जिमें मेरे ते असमान ही टौट गया हुए पर फिर आपने अपनो संबाल दे हुए तरांदे ही तलाख दे पेपर दे साइन कर दिते क्योंकि जदों उस दे मन विच मेरे लिए प्यार ही नहीं है ता अजेहे इनसान दे नाल रहन दा की फाइदा दूजे देन मैं उकार छाट दिता ते गौरवी इही चौदा सी कौज दिना बाद मैं बहुत कोशिश किती ते अपना तबादला दूजी ब्राँच वेच करवा लेया क्योंकि उस दे नाल काम करना मतलब पुराणिया यादानों ताजा करन वरगा सी एक में हिनने बाद ही उस दा दूसरा व्या हो गया एक साल बाद पता लगा कि उहो एक बेटे दा बाब है बेटा हों दी खुशी वेच उसने पार्टी रखी सी उस पार्टी वेच मेंनो भी बलाया सी ताकि उहो मेरा अपमान कार सके मैं भी उस पार्टी वेच गई मैं नू देख देही यो मेरी कोल आया ते कहन लगा देख तेनू तलाक देन दा मेरा फैसला किनना सही सी मैं बाप बन गया हाँ मैं वी बहुत ही निमरता नाल उसनू पिता बन दी बदाई दिती बाद वेच मैं अपने नाल जोल फाफा लेकि आई सी उसनू दिन दे हुए किहा कि मेरे बलों इहे एक सरप्राइज गिफ्ट है सरप्राइज गिफ्ट दा नाम सणके ओ थोड़ा हैरान होया क्योंकि व्यादी वरे गंड दे देन उसने मैंनू सरप्राइज गिफ्ट ही दिता सी तलाक दे पेपर दे रूप वेच और ये मेंनो कीड़ सर्प्राइज गिफ्ट दे रही है ये सोच दे हुए उसने लिफाफा देखिया ता ओ वेख के उसने पैरा हिटो जमीन खिसक गई कड़ाके दी थांड वेच ओ पूरा पसेने नाल पेच गया सी क्योंकि उस लिफाफे दे अंदर उस दी मेडिकल रिपोर्ट सी उस वेच साफ साफ लिख्या सी कि ओ कदे भी पिता नहीं बाण सकदा ओ अपनी पतनी वाल वेखन लगा उस दिया चुकिया हुया नजरा ने सब कोज शीशे वांग साफ कर देता मैं असनों कहा कि होन तेनों ए फैसला लेना पैना है कि तू दूसरे दा बच्चा, दूसरे दा खून, गोद लमेगा के नहीं इनना कहके मैं उस तों वापस आ गई दूजे दन ओ ते उस दी मा मेरे का राए दोना नो कुछ समझ नहीं सी आ रहा कि कित्थों शुरू करिये ते की कहिये फिर ओ कहन लगा कि ओ मैडिकल रिपोर्ट मैं असनों दस्या कि जेकर तेनों याद है तासी दोना ने ही मैडिकल चेक अप करवाया सी ते किसे कामदी वज़ा करकी तूँ रिपोर्ट लैन नहीं सी जा सकया ते मैं इकले ही गई सी एस ओन के गौरव कहन लगा हाँ हाँ फिर कारौन तो बात तूँ क्या सी कि कमी तेरे विच है पर तूँ चूट क्यों बुलिया क्यों इन्ने सालां तक सारे आंदे तानने सुने तेनू की जरूट सी चूट बुलन दी मैं किहा क्योंकि मैं तेन्नो प्यार कर दी सी मैंनो लग ज़िया कि जदो तेन्नो पता लगेगा तो तू ऐस गालनों सेहन नहीं कर सकेंगा ते अंदरों पूरी तरह टोटे जाएंगा ते मैं तेनू अजेही हालत विच नहीं सी वेख साकदी मेरा की सी, मेरी ता आदत सी तानने सणंदी बाकी साब्दे तानने ता मैं सणंदी रही सी पर जदो तू मेनु सुनाना शुरू किता ता ओ मेरे तो सहन नहीं होया गौरफ कहन लगा कि जदो मैं तेनु तलाक दे पेपर दिते ता तू ओधो साच क्यों ने दसेया गौरफ गलती मेरी है जो मैं तेनु इन्ना प्यार किता तेरे ते इन्ना विश्वास किता कि चाहे कोज भी हो जावे तू मेंनू कदे एकला नहीं चाड़ साकदा जदो तेरा प्यार ही खतम हो गया ता नाल रहके भी की हुंदा मेरी सास मेंनू कहान लगी कि साड़े कोड़ों गलती हो गई हो सके ता सानू माफ कर दे सब कुछ पलाके साड़े नाल अपने कर चल मेंनू कहा कि गल माफ करन दी जा ना करन दी नहीं है गल आतम सनमान दी है ख़ण में उसका अरवेच पैर नी राख सकदी ते गौरव अगले महिने मेरा व्या है ते जेड़ा में तेनू सर्प्राइस गिफ्ट दिता औस नाल में ए विखना चौन दी सी कि ए सब को जान के तू दूसरे दा बच्चा गोद लेंदा के नहीं क्यांकि जदो मैं क्या सी तो साफ मना करदता सी ते ऐस तो एक गल पता लाग दी है कि मर्द हमेशा ही अपने वड़े होंदा दिखावा कर दे हैं ते पोली-पाली ओर्ट नू हमेशा नीमद खौन दी कोशिश कर दे हैं पर कमी एक मर्द विच भी हो सकती है एक अलोह पल जन दे हैं ते अग्गे जाके अजेहे आदमी ही फस जन दे हैं पर जदों तक सचाई सामने होंदी है उदों तक बहुत देर हो चुक्की हुनदी है जो मर्द हंकार दे कार्ण एक ओर्त दे अत्या चार कर्दा है अस ओर्त दे वल रब हुनदा है ए पोलणा ने चाईदा तो प्यार्वेज पिए ओर्त मर्द दी हर एक कमीनों ब्रदाश्ट कर लेंदी है तूसी दसेओ कि असने अपने पती नाल जो किता वो बेलकुल सही सी आपने विचार जरूर लखके दसेओ चंगी लगी कहाणी तक एक लाइक भी करेओ ते अपने दोस्तां ते सहे लिया नाल शेर भी करेओ एक कहाणी सुनली बहुत-बहुत तान्वाद चैनल उपर बाकी कहाणिया में सुन लियो, मिन्नु उमीद है, पिसान्द वाण गया